अगर आपके Axis Bank अकाउंट से किसी भी तरह से पैसे कट रहे हैं या किसी प्रकार से कट गए हैं, तो क्या करें क्योंकि समय पर ध्यान न देने पर यह आपके लिए एक बहुत बड़ी समस्या हो सकती है, और आपका नुकसान हो सकता है, जानकारी के लिए बता दे हम आपको ब भावना हो सकती है, आज के समय में हम सभी का एक बैंक अकाउंट होता है, और हमारा जो भी पैसा होता है, हम उसे अपने बैंक में जमा कर देते हैं, कभी कभी क्या होता है, जो भी हमारे बैंक खाते में पैसे होते हैं, उसमें से धीरे धीरे पैसे कटते रहते हैं, जिससे ह आपके अकाउंट से किसी भी तरीके से पैसे कट रहे हैं, या कट गए हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखे तभी आप अच्छे से समझ पाते हैं, तो चलिए बात कर लेते हैं, कि हमारे एकसिस बैंक अकाउंट से किन-किन तरीकों से पैसे कटते हैं, और क्यों कटते हैं, पहले बात करेंगे जब भी हमारे अकाउंट से 10, 20, 50, 100, 500 करके महीने में या साल में पैसे कट रहे हैं, तो हो सकता है आपके अकाउंट में कोई सर्व हुआ हो और कभी कभी बैंक की कुछ तक्निकी दिक्कतों की वजह से भी आपके अकाउंट से पैसे कट सकते हैं, किसी भी तरह से आपके पैसे कट गए हैं, तो आपको एकसिस बैंक के इस नंबर 18-0-1-0-3, 5-5-7-7 से बात करना है, और उन्हें बताना है, कि हमने कोई भी लेन देन नहीं किया है, और हमारे अकाउंट से पैसे कट गए वह चेक करके आपको बता देंगे कि आपके पैसे क्यों कटे है, आप उनसे पूरी जानकारी ले समाधान ना हो तो आपको 2-3 दिन के अंदर बैंक विजट करने की आबस्यक्ता है, विडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब कर ले